हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? उम्मीद है कि सब बहुत अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के फर्स्ट और सेकंड पार्ट के सॉल्यूशन के बारे में। अगर आपने इससे प्रीवियस वीडियो अभी तक नहीं देखा है, साथ ही साथ आने वाले वीडियोस का सॉल्यूशन देखना चाहते हो तो कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे। फिलहाल फर्स्ट पार्ट में क्या दिया हुआ है, नेम द फॉलोइंग, यानी कि कुछ हमें यहाँ पर क्वेश्चंस दिए गए हैं, उसके बेसिस पे उसका नेम बताना है। जैसे वन वर्ड आंसर आपको देखने को मिलता है क्वेश्चंस में, बस उसी टाइप्स के क्वेश्चन जो हैं यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। The ore of zinc containing its sulphide, हमें जिंक के एक ऐसे ओर का नाम बताना है जो sulphide कंटेन करके रखता है। तो सिंपल फॉर्म में आपको इसका आंसर लिखना है जिंक ब्लेंड, है ना। क्या होगा, जिंक ब्लेंड जो है, जिंक ब्लेंड, जिंक ब्लेंड जो है वो सिंपल फॉर्म में क्या कंटेन करता है, that is sulphide ore contain करता है। अगर इसका फॉर्मूला देखो तो इसका फॉर्मूला होता है ZnS। क्या होता है फॉर्मूला, ZnS, यानी जिंक का sulphide ओर। अगर इसको हमें ऑक्सीजन के फॉर्म में कन्वर्ट करना है तो कैसे करते हैं, तो ये प्रोसेस भी आपको याद रखना है। ये प्रोसेस होता है रोस्टिंग। कौन सा प्रोसेस होता है, दैट इज रोस्टिंग। रोस्टिंग के बेसिस पे ये sulphide ओर जो है ये सिंपल फॉर्म में किसमें, oxide ओर में कन्वर्ट हो जाता है। फिर उसके बाद हम लोग कार्बन के साथ रिएक्शन कराते हैं और ये हमारा क्या होता है एज अ रिड्यूसिंग एजेंट, और ये रिड्यूस हो जाता है जिंक में। बट ये हमसे पूछा नहीं गया था, ये तो हमने बस ऐसे ही पढ़ लिया ताकि आपको याद रहे। आगे आते हैं बी पार्ट में। बी पार्ट में क्या दिया है, the most commonly used oxide ore of aluminium. अच्छा, Aluminium का कौन सा ऐसा oxide ओर है जिसका मोस्ट कॉमनली यूज किया जाता है, तो वो है हमारा बॉक्साइट। कौन सा है, दैट इज बॉक्साइट, है ना। बॉक्साइट हमें देखने को मिलता है जो कि एक Aluminium का ही ओर हमें देखने को मिलेगा। इसका फॉर्मूला क्या होगा, फॉर्मूला भी आप याद रख सकते हो, A L two O three dot two H two O, है ना। कहीं पे A L two O three भी लिखा होता है, इसका मतलब वो पाउडर्ड फॉर्म में है, है ना। यहाँ पर डॉट टू एच टू अगर मैक्सिमम बुक में देखोगे तो बॉक्साइट का यही फॉर्मूला आपको देखने को मिलेगा, अदरवाइज यहाँ तक भी आपको देखने को मिल सकता है, है ना। तो इस टाइप से सिंपल फॉर्म में इसका आप आंसर जो है एकदम ही प्यारे तरीके से कर सकते हो। टू द पॉइंट सारे के सारे पार्ट्स को याद रखो। डायरेक्ट डेफिनेशन आपसे नहीं पूछा जाएगा कि इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या है, इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी क्या है, या जितने भी आपने प्रोसेस पढ़ रखे हैं, है ना। कोई भी आपसे जैसे फाउंटेन एक्सपेरिमेंट आपने देख रखा है, बॉन्ड हेबर प्रोसेस आपने देख रहा है, हेबर्स प्रोसेस जैसे सिंपल फॉर्म में आपने पढ़ा होगा, तो वो डायरेक्ट आपसे पूछा नहीं पूछा नहीं जाएगा कि हेबर्स प्रोसेस बताओ, ऐसा नहीं। उससे बेस्ट क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, जैसा कि आपने प्रीवियसली क्वेश्चंस में भी देख रखा है। तो अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा और साथ ही साथ नेक्स्ट वीडियो जो आने वाला है वो भी देखना चाहते हो तो कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन पे भी। मैथ्स का भी सॉल्यूशन हमने कर रखा है ऑलरेडी, तो उसे भी जाकर चेक कर सकते हो।